भिवाड़ी में सीईटीपी की पाइपलाइन टूटने से अलवर बाईपास पर भरा दूषित पानी, कई घंटों तक बनी रही जाम की स्थिति। भिवाड़ी के बस स्टैंड के पास फैक्ट्रियों से सीईटीपी तक आने वाले पाइप लाइन टूटने से अलवर बाईपास पर बुधवार को पानी भर गया। इससे वाहन चालकों को आवागमन में परेशानी हुई। साथ ही नाले की दीवार टूटने से केमिकलयुक्त पानी धारूहेड़ा की सीमा में चला गया। रीको के वरिष्ठ क्षेत्रीय प्रबंधक के के कोठारी ने बताया कि फैक्ट्रियों का दूषित पानी सीईटीपी तक लाने के लिए बिछाई गई पाइपलाइन को बस स्टैंड के पास किसी ने तोड़ दिया था। इस कारण दूषित पानी बीड़ा कार्यालय से लेकर बाईपास तक भर गया। इसके बाद मिट्टी भरकर भगतसिंह कालोनी की तरफ पानी मोड़ दिया गया, जिससे धारूहेड़ा की तरफ पानी ना जा सके। सूचना मिलने के बाद रीको अधिकारियों ने क्षतिग्रस्त पाइपलाइन को ठीक करवा दिया, लेकिन शाम तक अलवर बाईपास पर जलभराव की स्थिति बनी रही। बीडा के सीईओ आईएएस रोहिताशव सिंह तोमर, नगर परिषद आयुक्त रामकिशोर मेहता व एईएन अंकित श्रीवास्तव, रीको के वरिष्ठ क्षेत्रीय प्रबंधक के के कोठारी व क्षेत्रीय प्रबंधक मनोज बंसल ने मौके पर पहुंचकर दूषित पानी की निकासी के निर्देश दिए। इसके बाद नगर परिषद व रीको की ओर से जेसीबी लगाकर नाले को साफ करवाया गया तथा टैंकरों की मदद से दूषित पानी को सड़क से भरकर हरियाणा में जाने वाले नाले में छोड़ दिया गया। सड़क पर दूषित पानी भरा होने से दोनों तरफ वाहनों की कतार लगी रही, जिससे आवागमन सुचारू होने में परेशानी हुई। उधर राजस्थान प्रदूषण नियंत्रण मंडल के क्षेत्रीय अधिकारी अमित शर्मा ने मौके पर टीम भेजकर पानी की जांच के लिए सैंपल लिए हैं। यहां बता दें कि भिवाड़ी का दूषित पानी धारूहेड़ा के लिए सालों से नासूर बना हुआ है। भिवाड़ी की कंपनियों से निकलने वाले केमिकल युक्त पानी को बारिश होते ही धारूहेड़ा की तरफ छोड़ दिया जाता है। इस कारण धारूहेड़ा क्षेत्र की जमीन भी बंजर हो गई तथा सेक्टर चार और छः के लोगों का रहना मुश्किल हो गया है।